अभी एक शाहरुख खान साहब की वीडियो देख रहा था, आपको भी दिखाता हूँ, लेकिन उसमें शाहरुख खान साहब फरमा रहे थे कि मैं मुसलमान हूँ, मेरी बीवी हिंदू है और मेरे बच्चे जो हैं वो हिंदुस्तान हैं। इस बात से मुझे कोई मसला नहीं है, वो कह सकते हैं, लेकिन मसला जिसकी वजह से ये मैं वीडियो बना रहा हूँ वो ये था, उन्होंने मज़ीद ये फरमाया कि मेरी बच्ची जब छोटी थी तो वो स्कूल में एडमिशन लेने गई। अब एडमिशन में एक सेक्शन होता है जिसमें आपको रिलीजन मेंशन करना होता है कि आप हिंदू हो, मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, कौन हो। तो वो बेटी उनकी उनके पास आई कि बाबा मुझे हमारा रिलीजन बताइए, हम किस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। तो शाहरुख खान साहब फरमाते हैं कि बेटा हमारा कोई रिलीजन नहीं है, हम इंडियन हैं। <laughs> यार मुझे हंसी भी आ रही है और मुझे <laughs> मुझे परेशानी भी हो रही है कि देखें, अगर आप अपने बच्चों को अपना मज़हब ही नहीं बता सकते कि भाई तुम कौन से मज़हब से हो, तो मैं ये सोच रहा था कि उनका आखिरत में क्या बनेगा, उनका कब्र में क्या बनेगा। ये सारी ज़ेबो ज़ीनत, आराइश, आसाइशें, पैसा, गाड़ी, ये सारा मुझे लगता है उनका सिर्फ इस दुनिया के लिए है। अब एक शख्स एक बच्चे को अपना रिलीजन ही नहीं बता सकता तो मैं क्या कर सकता हूँ। अल्लाह हाफिज़। <laughs> आप वीडियो देखिए फिर बताइए आपने क्या, आपका फीडबैक बताइएगा।
मुसलमान की बात ही नहीं की। मेरी बीवी जो है हिंदू है, आ, मैं मुसलमान हूँ और आ, मेरे जो बच्चे हैं वो हिंदुस्तान हैं।
क्या बात, क्या बात, क्या बात।
और जेन्युइन बात है। कई बार जब वो स्कूल गए तो स्कूल में वो भरना पड़ता है कि रिलीजन क्या है। तो जब मेरी बेटी छोटी थी तो उसने आके पूछा भी मुझसे एक बार कि पापा हम कौन से रिलीजन के हैं, तो मैंने उसमें ये लिखा कि हम इंडियन ही हैं यार, कोई रिलीजन नहीं है और होना भी नहीं चाहिए।
तो आज हम एक इस्लाह की वीडियो के साथ हाजिर हैं। इस वीडियो को तनकीद नहीं बल्कि इस्लाह समझिएगा। किसी को तनकीद करना मेरा हक़ नहीं, लेकिन इस्लाह करना मेरा फ़र्ज़ है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है, और पैरवी करो उस बेहतरीन चीज़ की जो तुम्हारी तरफ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से नाजिल की गई है, इससे पहले कि तुम पर अचानक अज़ाब आ जाए और तुम्हें इतला भी ना हो। फिर अल्लाह ताला फ़रमाता है, ऐसा ना हो कि कोई शख्स कहे हाय अफसोस इस बात पर कि मैंने अल्लाह ताला के हक़ में कोताही की, बल्कि मैं तो मज़ाक उड़ाने वालों में ही रहा। मुसलमान होने के बावजूद आप शर्मिंदगी महसूस करते हैं कि हम मुसलमान हैं। एक और जगह पर मेरा प्यारा रब फरमाता है, या कहे कि अगर अल्लाह मुझे हिदायत करता तो मैं भी पारसा लोगों में होता। एक और जगह पर मेरे अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अज़ाब को देख कर कहे काश के किसी तरह मेरा लौट जाना हो जाता तो मैं भी नेकोकारों में हो जाता।
अल्लाह ताला सूरह ज़ुमर की आयत नंबर उनसठ में फरमाता है, हाँ बेशक तेरे पास मेरी आयतें पहुँच चुकी थीं जिन्हें तूने झुटलाया और गरूर तकब्बुर किया और तू था ही काफिरों में। अब देखें, जैसा कि shahrukh khan ने कहा कि हम किसी मज़हब से ताल्लुक़ नहीं रखते, तो अल्लाह ताला अल्लाह ताला फरमा रहा है ना कि मेरी आयतें भी तुम तक आई, मेरा कुरान तुम तक आया, यहाँ तक कि काफिरों तक, लेकिन तुम तो मुसलमान घराने में पैदा हुए हो, तुम्हारे घर इस तक तिलावत होती रही है, कान में आवाज़ आती रही है, लेकिन तुमने फिर भी झुटलाया। तो सोचो जब क़यामत का दिन होगा तो अल्लाह ताला क्या फ़रमाएगा। दुआ किया करें ये सब कि अल्लाह ताला ये ना फरमा दे हम सब के लिए, वमताज़ु यौमा अय्युहल मुजरिमून, ऐ मुजरिमों आज तुम सब अलग हो जाओ, और कहीं हम भी उनमें शामिल ना हो, क्या हम मुजरिमों की ग्रुप में खड़े हों। सिर्फ इतना कहूँगी कि एक इंसान जब वो काफिर होता है, अल्लाह ताला उसको हिदायत इसलिए देता है कि वो मुसलमान हो जाए, ताकि मैं इस पर अज़ाब नाजिल ना करूँ, क्योंकि वो हिदायत की तलब रखता है, वो अल्लाह से कहीं ना कहीं अपनी मोहब्बत का इजहार करता है, तो अल्लाह ताला उसको अपनी तरफ खींचता है और काफिर से उसको मुसलमान बना देता है। लेकिन जब एक अल्लाह ने आपको मुसलमान घराने में ही पैदा किया है, तो आपको तो खुशकिस्मती के साथ, खुशनसीबी के साथ, फ़ख्र के साथ, मान के साथ आपको ये कहना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक मुसलमान घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आखिरी नबी की उम्मत में से हूँ। वो उम्मत जिससे सवाल जवाब तो होंगे कि दुनिया में क्या किया और क्या नहीं किया, लेकिन आखिरकार अल्लाह ताला उन पर अपना फ़ज़ल व करम फ़रमा देगा, उनको जन्नत देगा, उनको बख्श देगा। लेकिन जो मुसलमान होते हुए भी ख़ुद को झुटलाए कि मैं मुसलमान नहीं हूँ और ख़ुद को कुफ़र या काफिर कहने पे वो खुश हो, तो सोचें अल्लाह ताला की उस पर कितनी नाराज़गी आएगी।